जय माता दी। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाली हूँ ahoi Ashtmi की। साल 2021 में ahoi Ashtmi का व्रत किस दिन रखा जाएगा, अष्टमी तिथि कब से लेकर कब तक रहेगी, सही तिथि और दिन क्या रहेगा, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, इस दिन चंद्रोदय का समय क्या रहेगा और शाम को तारे देखने के समय के बारे में भी आज मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं तिथि और शुभ मुहूर्त की। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी अष्टमी तिथि के दिन यानी कि ahoi Ashtmi के दिन किन नियमों का पालन करना चाहिए और ये व्रत क्यों रखा जाता है। Ahoi Ashtmi का व्रत हर साल कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है और साल 2021 में 28 अक्टूबर गुरुवार के दिन अहोई अष्टमी का व्रत रखा जाएगा। Ahoi Ashtmi का व्रत माताएं अपनी संतान की लंबी आयु, खुशहाल जीवन, उनके अच्छे स्वास्थ्य और उज्जवल भविष्य की कामना के लिए रखती हैं। इस दिन को अहोई आठे भी कहा जाता है और ये जो व्रत होता है ये करवा चौथ के व्रत के ठीक चार दिन बाद और दिवाली के ठीक आठ दिन पहले पड़ता है। इस दिन माता अहोई, भगवान शिव और माँ पार्वती की विधि विधान से पूजा की जाती है। साथ ही स्याऊ माता की भी पूजा आज के दिन की जाती है। जानते हैं अष्टमी तिथि के बारे में। अष्टमी तिथि प्रारंभ हो रही है 28 अक्टूबर की दोपहर बारह बजकर पचास मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 29 अक्टूबर की दोपहर दो बजकर नौ मिनट पर। वैसे तो जितने भी अधिकतर व्रत होते हैं उसमें सूर्यदेव या फिर चंद्र देवता की पूजा की जाती है, लेकिन जो Ahoi Ashtmi का व्रत होता है उसमें तारों को अर्घ दिया जाता है और तारों की छांव में ही पूजा करके व्रत का पारण कर लिया जाता है। जान लेते हैं Ahoi Ashtmi के दिन सूर्योदय के समय के बारे में। 28 अक्टूबर को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर सैंतालीस मिनट पर। Ahoi Ashtmi के दिन शाम की पूजा करने का और तारे देखने का समय रहेगा शाम छह बजकर तीन मिनट पर। अधिकतर लोग Ahoi Ashtmi के दिन चंद्र देवता को भी अर्घ देते हैं, तो चंद्रोदय का समय रहेगा रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर। ऐसा माना जाता है कि राहु काल के समय में कोई भी पूजा पाठ या कोई भी विशेष काम नहीं करने चाहिए, तो Ahoi Ashtmi के दिन राहु काल का समय भी लगने वाला है, जिसका समय रहेगा दोपहर दो बजकर ग्यारह मिनट से लेकर तीन बजकर इक्यावन मिनट तक। अब मैं आपको बताती हूँ कुछ विशेष नियम जिनका ध्यान आपको अगर आप पहली बार Ahoi Ashtmi का व्रत रख रही हैं तो जरूर करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि Ahoi Ashtmi के व्रत में माताओं को किसी भी तरह की धारदार चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जैसे कि अगर आपने व्रत रखा है तो आज के दिन आप चाकू का प्रयोग ना करें, कैंची का, सुई का, इन सब का प्रयोग ना करें, आप किसी और से ही काम करवा सकती हैं। Ahoi Ashtmi का व्रत रखने वाली महिलाओं को आज के दिन अहोई माता की माला अपने गले में पहनी होती है, जो कि चांदी की होती है और हर साल इसमें आपको एक एक माला का दाना बढ़ाना होता है। तो ये माला आपको दिवाली तक अपने गले में पहननी होती है और दिवाली में आप किसी भी शुभ समय में इस माला को उतार कर रख सकती हैं।
Ahoi Ashtmi के दिन ये माला पहनने का और उतारने का एक विशेष नियम होता है, जिसके बारे में मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी, जब मैं आपको संपूर्ण पूजा विधि के बारे में बताऊंगी। Ahoi Ashtmi के व्रत में सफ़ेद चीज़ों का सेवन करना वर्जित माना जाता है, जैसे कि आप पारण करते समय या दिन में कोई भी सफ़ेद चीज़ जैसे कि चावल, दूध, दही आदि का सेवन ना करें। पूजा करने के बाद आपके घर में अगर कोई बुजुर्ग महिला है तो आप उन्हें दान दक्षिणा या वस्त्र आदि की भेंट जरूर दें और उनका भी आशीर्वाद आपको लेना चाहिए। Ahoi Ashtmi के दिन सफ़ेद रंग की चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए, जैसे कि आप व्रत का पारण करते समय या दिन के समय कोई भी सफ़ेद चीज़ जैसे कि दूध, दही या चावल का प्रयोग ना करें। और साथ ही करवा चौथ की तरह यह व्रत भी निर्जला और निराहार ही रखा जाता है, लेकिन करवा चौथ के व्रत में रात को चंद्र देवता को अर्घ देने के बाद व्रत खोला जाता है, तो Ahoi Ashtmi के व्रत में शाम के समय तारों को देखने के बाद, तारों की पूजा करने के और अर्घ देने के बाद इस व्रत को तोड़ लिया जाता है। Ahoi Ashtmi के दिन आपके घर में शुद्ध सात्विक भोजन बनना चाहिए। तामसिक चीज़ों का प्रयोग आज के दिन नहीं करना चाहिए। साथ ही आज के दिन आपको अपनी संतान को किसी भी प्रकार से ना तो डांटना चाहिए और ना ही उनका दिल दुखाना चाहिए। अगर आज के दिन आपके घर पर कोई भी याचक, कोई भी निर्धन व्यक्ति आता है तो आप उन्हें कुछ ना कुछ दान देकर ही भेजें और साथ ही आज के दिन आप जितना हो सके उतना दूसरों की सेवा करें। हो सके तो अपने बच्चों के हाथ से आज के दिन कुछ ना कुछ दान भी जरूर कराएं। Ahoi Ashtmi की पूजा करते समय अपने बच्चों को अपने पास ही बैठाना चाहिए और अहोई माता को भोग लगाने के बाद जो बचा हुआ भोग है वो प्रसाद स्वरूप अपने बच्चों को खिलाना चाहिए। आज के दिन मिट्टी को हाथ नहीं लगाया जाता है, यानी कि आप मिट्टी की मूर्ति बना सकते हैं, लेकिन आज के दिन जिस तरह से जैसे गार्डनिंग करते हैं या खुरपी से कोई भी पौधा उखाड़ते हैं तो खुदाई वाले काम आपको नहीं करने चाहिए। वैसे तो Ahoi Ashtmi का व्रत माताएं अपने बच्चों के लिए करती हैं, लेकिन ऐसे लोग जो कि निसंतान हैं, संतान सुख की प्राप्ति की इच्छा रखते हैं, तो निसंतान माताएं भी आज के दिन संतान प्राप्ति की कामना से इस व्रत को रख सकती हैं। अहोई माता की कृपा से उनकी गोद भी भर सकती हैं। अगर आप विधि विधान से Ahoi Ashtmi के दिन किए जाने वाले जितने भी नियम हैं उनका पालन कर सकती हैं तो आप जरूर करें। अगर आप Ahoi Ashtmi के दिन संतान प्राप्ति की कामना से पूजा करना चाहती हैं या व्रत रखना चाहती हैं तो आप शाम को शुभ मुहूर्त में पूजा करने के साथ ही भगवान शिव और माँ पार्वती को दूध और चावल का भोग लगाएं। आप खुद चावल का या दूध का प्रयोग ना करें, लेकिन आप भगवान शिव और माँ पार्वती को ये भोग लगाएं और साथ ही जो बचा हुआ भोजन है उसका आधा हिस्सा आप गाय के लिए निकाल दें और दूसरा हिस्सा आप पक्षियों के लिए रख दें। साथ ही अहोई माता से प्रार्थना भी करें कि अहोई माता आपकी गोद जल्दी भर दें। Ahoi Ashtmi की व्रत कथा आपको सुबह और शाम दोनों ही समय सुननी चाहिए। आपको इन सभी बातों की जानकारी मेरे चैनल पर आने वाली वीडियोस में ज़रूर मिल जाएगी। इसके लिए अगर आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहें तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं। अगर आज की ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में अहोई माता की जय लिखना मत भूलिएगा।